नमस्कार दोस्तों, मैं Ashok Kumar, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel the perfect civil engineering. तो आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप घर का काम करवा रहे हो तो उसके अंदर पहले ये ईंट की दीवार तैयार करें या कॉलम पहले तैयार करें, तो इस विषय में आज हम बात करेंगे। तो मैं आपको दिखा दूं कि एक तो जैसे मान लो इस तरीके से कॉलम का कास्टिंग होता है और एक जो है वो जो चारों तरफ से फर्मे में पैक करके उसके बाद कॉलम का कास्टिंग किया जाता है, उसको चारों तरफ से सेटरिंग किया जाता है, उसके बाद उसकी कास्टिंग की जाती है। तो वो सही रहता है या फिर इस तरीके का है वो सही रहता है। आपको कोई कहेगा कि इस तरीके का बनाने में ठेकेदार की दिक्कत होती है और कोई कहेगा इस तरीके का ठेकेदार के बनाने में फायदा होता है, तो इस तरीके की कोई बात नहीं है। लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि काम किस तरीके का करना चाहिए और किस तरीके का होना चाहिए जिससे मकान की उम्र लाइफ ज्यादा हो और अच्छे से वो काफी दिनों तक चले और उसमें कोई भी किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो। बात सबसे बड़ी ये होती है, ये नहीं होती है कि इसमें ठेकेदार के कितना पैसा बचेगा या लगेगा। अगर उसमें ठेकेदार के ज्यादा लगता है तो उसके लिए उसको आप पैसे को कैसे भी मैनेजमेंट कर सकते हैं, उसको देना है या कम देना है या ज्यादा देना है, वो सब चीजें आप कर सकते हैं। और ये जो कॉलम आपको दिख रहा होगा कि इस तरीके का कॉलम अगर कास्टिंग करते हैं तो इस चीज को हम भी मानते हैं कि जैसे मान लो इसका जो जॉइंट है वो बहुत अच्छे से पकड़ करता है, लेकिन इसमें जो नुकसान होता है उसकी हम बात करेंगे। इसके अंदर आपको सिर्फ ये दिख रहा है कि इसके अंदर क्रैक्स नहीं आएगी, बस आप एक चीज को लेकर चलते हो कि इसके अंदर क्रैक्स नहीं आएगी, लेकिन इससे जो बिल्डिंग के अंदर मकान के अंदर जो नुकसान होता है वो क्या है, वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और सबसे पहले तो हम यही बात कर लेते हैं कि जैसे मान लो इस तरीके से अगर कॉलम की कास्टिंग करते हैं, पहले ईंट की चिनाई कर देते हैं, उसके बाद कॉलम की कास्टिंग करते हैं, तो इससे नुकसान क्या होता है बिल्डिंग के अंदर। सरिया के जो बाहर की साइड में हम स्पेसर लगाते हैं वो स्पेसर सही तरीके से नहीं लगता है, इसके अंदर जो स्पेस रहना चाहिए उतना स्पेस नहीं रहता है। और इससे क्या होता है कि जैसे ईंट सरिया के टच हो जाती है और टच होने के बाद जो ईंट की सीलन है वो सरिया के अंदर अंदर तक जाती है और उससे सरिया जंग खाने लग जाता है और कुछ ही टाइम में सरिया डैमेज हो जाता है। और वो मैं आपको दिखाता हूँ आगे इसी वीडियो में कि कॉलम कास्टिंग किया हुआ है और उसके ऊपर कितना स्पेस है और कितना वो ईंट से दूर है और टच है। ये देखो जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कॉलम, ये जो बांधकाम है ईंट की चिनाई की हुई है, ये बिल्कुल सरिया के बिल्कुल टच है, तो इसके बीच में गैप नहीं है। तो इससे क्या होगा कि इस ईंट की जो सिलन है वो सरिया के अंदर तक जाएगी। और ये इस साइड से भी जैसे मान लो यहाँ से देखो ये आपको दिखाई दे रहा होगा ये ईंट है और ये इसके टच हो रही है। तो इस तरीके का काम नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे कॉलम का जो सरिया है वो जंग खाता है और ख़राब हो जाता है।
और जैसे मान लो हम बात करें, अगर ये कास्टिंग की हुई है यहाँ पे जैसे इस तरीके से, तो इस तरीके की कास्टिंग नहीं होनी चाहिए। और अगर आप इस तरीके की कास्टिंग अगर करते हैं तो उसके लिए इसके अंदर स्पेस है वो बरोबर रखना है और स्पेसर लगाने हैं। और कास्टिंग करने से एक या दो रोज़ पहले से ही इसके अंदर तराई अच्छे तरीके से करना है, जो कि अपनी कंक्रीट का जो पानी है वो पानी ईंट ना सोखे और जो कंक्रीट का पानी है वो इसके अंदर रहे। और इसमें वाइब्रेटर भी बरोबर नहीं चलता है, क्योंकि इसके अंदर अगर हम वाइब्रेटर चलाएंगे तो वाइब्रेटर क्या होगा कि जैसे ईंट का और जो प्लाई बोर्ड का जो जॉइंट है वहाँ से क्या होगा कि सीमेंट स्लरी जो है वो यहाँ से निकल जाएगा और कॉलम अपना रफ टाइप का आएगा। तो इस तरीके से ये सही नहीं है और मुझे तो सही नहीं लगा। अगर आपको सही लगता है या आपको गलत लगता है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर हम इस तरीके की बात करें, अगर कॉलम पहले इस तरीके से तैयार किया जाए तो उसमें बहुत अच्छा रहता है और अच्छा काम भी होता है। ये जैसे मान लो अब इसके लिए आप कहोगे कि इस तरीके का अगर काम करते हैं तो उसके अंदर जहाँ पे बांध काम टच होता है, जहाँ पे ईंट टच होती है, वहाँ पे क्या है कि क्रैक टाइप की दिखाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, चिनाई करने से पहले इस कॉलम को जिस साइड में हम चिनाई करते हैं उस साइड के अंदर चिपिंग करनी है, टाँचे करने हैं इसके, और उसके बाद एक सीमेंट का गाढ़ा घोल टाइप का बनाकर और इसके साइड में लगाना है और उसके बाद इसको ईंट टच करनी है। और जब प्लास्टर करेंगे उस टाइम में क्या करेंगे कि इसके ऊपर एक जो मुर्गा मैश जाली आती है वो चिपकाएंगे और उसके बाद प्लास्टर करेंगे, तो इसमें उस तरीके से क्रैक नहीं आएगी। तो आज के लिए इतना ही, आगे लेकर आऊँगा कुछ खास नई जानकारी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद, जय हिंद।